हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं suresh kumar sharma और फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। हमने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि आप किस तरीके से अपने घर पर बैठकर ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर या लैपटॉप से बहुत ही आसानी से ICICI Bank में अपना एक सेविंग अकाउंट किस तरीके से ओपन कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिस वीडियो को देखकर आप ऑनलाइन अपने घर पर बैठकर कुछ ही मिनटों में ICICI में अपना एक सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपना अकाउंट ओपन करने के बाद इंटरनेट banking का password create कर सकते हैं और उसके बाद अपनी इंटरनेट banking को एक्टिवेट कर कर एक्सेस कर सकते हैं। और साथ ही आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपना अकाउंट ओपन करने के बाद ICICI की जो मोबाइल ऐप है उस मोबाइल ऐप में अपना रजिस्ट्रेशन कर कर अपने मोबाइल ऐप से अपने पूरे ICICI के जो नया अकाउंट आपने ओपन किया है उस अकाउंट को ओपन कैसे कर सकते हैं। ICICI में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन से गूगल प्ले स्टोर पर चले जाना है और गूगल प्ले स्टोर के सर्च बॉक्स में आपने सर्च करना है आई मोबाइल पे बाई ICICI Bank app. जब आपके सामने इस तरीके से ये ऐप आ जाएगी तो इस ऐप को आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। ICICI की इस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर कर आप अपने ICICI के सेविंग अकाउंट को पूरी तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लीजिए। आपसे यहाँ पर अलाउ करने के लिए कहा जाएगा तो इसे आप यहाँ से अलाउ कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको इस ऐप की सारी सर्विस के बारे में बताया जा रहा है। आपको यहाँ स्क्रीन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर लेट्स गेट स्टार्टेड का बटन आ जाएगा। आप इस ऐप के थ्रू अपना एक नया अकाउंट भी ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको नीचे बताया जा रहा है कि ओपन न्यू सेविंग अकाउंट। अगर आप कोई अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर ओपन अकाउंट पर क्लिक कर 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 सकते हैं। ऐप में लॉगिन करने के लिए आप यहाँ पर लेट गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपके सामने लिखा आ जाएगा welcome, select your account type. तो आप यहाँ से अपना अकाउंट टाइप कर लीजिए और उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। अब आपके सेविंग अकाउंट के साथ में जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस रजिस्टर मोबाइल नंबर को वेरीफाई करने के लिए आपसे कहा जा रहा है। तो यहाँ से आप अपना सिम कार्ड सिलेक्ट कर लीजिए जो कि आपके बैंक अकाउंट के साथ में लिंक है। तो हम यहाँ से अपना सिम टू वाला जो हमारा मोबाइल नंबर है वो हमारे बैंक अकाउंट से लिंक है, तो उसे हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपसे लॉगिन का मेथड पूछा जा रहा है कि आपको किस तरीके से हर बार इसमें लॉगिन करना है। तो यहाँ पर आप चाहें तो फोर डिजिट की पिन क्रिएट कर सकते हैं या फिर अपनी Net Banking की आईडी से आप हर बार लॉगिन के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम फोर डिजिट की पिन लॉगिन करने के लिए सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पर एक फोर डिजिट की पिन क्रिएट करनी है। तो अब हम यहाँ पर जो भी फोर डिजिट की पिन क्रिएट करेंगे, हम जब भी इस ऐप के अंदर लॉगिन करना चाहेंगे तो हमें इस फोर डिजिट की पिन से ही लॉगिन करना होगा।
पिन क्रिएट करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे ऑथेंटिकेशन के लिए पूछा जाएगा। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो आप यहाँ पर डेबिट कार्ड से ऑथेंटिकेशन का मोड सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप Net Banking की आईडी से करना चाहते हैं तो आप Net Banking की आईडी से यहाँ पर ऑथेंटिकेशन का मोड सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर Net Banking की आईडी करना चाहते हैं तो यहाँ पर Net Banking को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर हमसे हमारा इंटरनेट बैंकिंग का जो आईडी है वो आईडी नंबर मांगा जाएगा। क्योंकि जब आप ऑनलाइन एक नया सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं तो आपके पास डेबिट कार्ड नहीं होता है, क्योंकि कुछ दिन के बाद आपके घर पर वो डेबिट कार्ड कोरियर के थ्रू भेजा जाता है। लेकिन जब आप अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको एक इंटरनेट banking आईडी नंबर मिल जाता है। इस इंटरनेट banking आईडी नंबर से आप आई mobile app को ICICI की अकाउंट ओपन करने के तुरंत बाद ही डाउनलोड कर कर उसका ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको इंटरनेट banking का जो password है उसे क्रिएट करना होता है। तो password क्रिएट करने के लिए यहाँ पर नीचे आप फॉरवर्ड password पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप फॉरवर्ड password पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ICICI की जो वेबसाइट है वो ओपन इस तरीके से हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको इंटरनेट banking का password क्रिएट करने के लिए बताया जा रहा है कि आपको तीन स्टेप्स को पार करना है और आपका इंटरनेट banking का जो password है वो क्रिएट हो जाएगा। अब password क्रिएट करने के लिए आप क्लिक here to proceed पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर password जनरेट करने के लिए पेज आ जाएगा। यहाँ पर ऊपर वाले बॉक्स में आपको अपना यूजर आईडी नंबर एंटर कर देना है और नीचे वाले बॉक्स में आपको अपना जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को टाइप करना है। तो चलिए यहाँ पर हम अपना इंटरनेट banking का जो यूज़र आईडी है वो एंटर कर देते हैं। तो हमने यहाँ पर यूज़र आईडी अपना एंटर कर दिया है। इसके बाद हमें एंटर करना होगा अपना मोबाइल नंबर नीचे वाले बॉक्स में। तो यहाँ पर हमने अपना मोबाइल नंबर भी एंटर कर दिया है। अब आपको नीचे गो पर क्लिक कर देना है। गो पर क्लिक करने के बाद आपका जो बैंक के साथ में रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर टाइप करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर ऊपर आप देख सकते हैं कि एक ओटीपी आ चुका है। इस ओटीपी को हमने यहाँ पर एंटर कर दिया है। इसके बाद सिंपल आपको नीचे गो पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गो पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर password क्रिएट करने के लिए कहा जाएगा। आपको यहाँ पर नीचे बताया गया है कि आपको password किस तरीके से क्रिएट करना है। आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि आपको इस तरीके से ही अपना एक password स्ट्रॉन्ग सा क्रिएट करना है। अपना इंटरनेट banking का एक नया password क्रिएट करने के बाद नीचे आपको कंफर्म कर लेना है password को दोबारा से टाइप कर कर और उसके बाद आपको गो पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप गो पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशंस का पेज ओपन हो जाएगा। नीचे यहाँ पर आपके सामने बटन है लॉगिन नाउ का, जिस पर क्लिक कर कर आप इंटरनेट banking में लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ आपको अपना यूज़र आईडी डालना है, password डालना है और आप इंटरनेट banking में लॉगिन कर लेंगे। तो अब हमें जाना है अपनी आई imobile app के अंदर। इसके अंदर हमें अपना डालना है यूज़र आईडी इंटरनेट banking का। तो हमने यहाँ पर अपना यूज़र आईडी इंटरनेट banking का एंटर कर दिया है। इसके बाद हमने जो password क्रिएट किया है उस password को हमें यहाँ पर password वाली जगह पर टाइप कर देना है और इसके बाद सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो एक्टिवेशन आपका यहाँ पर डन हो जाएगा। अब अगर आप इस ICICI की आई imobile app को हर बार लॉगिन करने के लिए अपना फिंगरप्रिंट एक्टिवेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अलाउ पर क्लिक कर कर फिंगरप्रिंट एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर नहीं करना चाहते तो नीचे स्किप पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप स्किप पर क्लिक करेंगे तो आपकी ICICI mobile की आई imobile app में आप लॉगिन हो जाएंगे। अब यहाँ पर आप ओके गॉट इट थैंक्स पर क्लिक कर कर अपनी आई imobile की जो ICICI की ऐप है उसे पूरी तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। ऊपर आपका सेविंग अकाउंट नंबर लिखा होगा, नीचे आप व्यू बैलेंस पर क्लिक कर कर अपने अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। सबसे नीचे यहाँ पर आपको सर्विस का ऑप्शन भी दिया गया है, जिस सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक कर कर आपकी ICICI की जितनी भी सेविंग अकाउंट की सर्विसेज हैं जो आपके अकाउंट के साथ जुड़ी हुई हैं, उन सारी सर्विसेज का आप पूरी तरीके से यूज कर सकते हैं। जितनी भी सारी सर्विसेज आपके ICICI के सेविंग अकाउंट के साथ में जुड़ी हुई हैं, जो भी सर्विसेज आपको मिलती हैं वो सारी की सारी सर्विसेज आपको यहाँ से मिल जाती हैं। यहाँ से आप अपना पूरी तरीके से सेविंग अकाउंट एक्सेस कर सकते हैं। आप अपना debit card, credit card, passbook, chequebook या फिर आप किसी तरीके की पेमेंट या ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं तो वो सब कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप ICICI में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करने के तुरंत बाद ICICI की मोबाइल ऐप में लॉगिन कर सकते हैं और अपनी इंटरनेट banking का password क्रिएट कर कर इंटरनेट banking को एक्सेस कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा। banking से रिलेटेड और ज़्यादा बेहतरीन वीडियोस के लिए आप हमारी banking की प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बराबर में बेल का आइकॉन है, उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि इस चैनल पर जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।